जय हिंद दोस्तों, मैं हूं अनूप और आप सब लोग देख रहे हैं ग्लोबल कॉन्फ्लिक्ट। दोस्तों, इंडिया का Tejas एयरक्राफ्ट दुनिया के हल्के वजनी और आधुनिकतम एयरक्राफ्टों में गिना जाता है। इवन इन एयरक्राफ्टों को आधुनिक जनरेशन के सबसे हल्के वजनी एयरक्राफ्ट भी कहा जाता है। पर दोस्तों, खाली हल्के वजन होना ही इसका खासियत नहीं, बल्कि इसमें कुछ ऐसा खासियत है जिनके वजह से इन एयरक्राफ्टों को घातकतम एयरक्राफ्ट भी कहा जा सकता है। और दोस्तों, आज के वीडियो के सबसे पहले हिस्से में मैं आप लोगों को उन्हीं कुछ खासियतों के बारे में बताऊंगा जिसकी वजह से Pakistan India के Tejas एयरक्राफ्टों को लेकर इतना ज्यादा डरता है कि आए दिन इनके बारे में चर्चा करता रहता है। जबकि आज के वीडियो के दूसरे हिस्से में आप लोगों को बताऊंगा कि फाइनली China के वॉर का धमकी और ताइवान को कब्जा करने के धमकी के खिलाफ अमेरिका द्वारा किस तरीके से China के खिलाफ अपने रणनीति को बनाते हुए Deployment भी शुरू कर दिया गया। तो दोस्तों, जानने के लिए वीडियो के आखिर तक बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कीजिए। दोस्तों, प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी का आत्मनिर्भर भारत का जो संकल्प है उसमें Hindustan Aeronautics Limited की तरफ से बनाया हुआ Tejas एयरक्राफ्ट एक मील का पत्थर साबित हो रहा है। दोस्तों, डिफेंस फोर्स में इंडिया द्वारा अब तक सबसे ज्यादा इंपोर्ट किया जाता था, लेकिन बीते कुछ सालों में इंडिया का इंपोर्ट का वैल्यू जहां पे कमा है वहीं पे इंडिया द्वारा अब अपने जरूरतों के इक्विपमेंटों को खाली बनाया नहीं जा रहा है बल्कि एक्सपोर्ट भी किया जा रहा है। दोस्तों, इंडिया द्वारा अपना खुद का फाइटर एयरक्राफ्ट तो आज से पहले करीब करीब 1960s के जमाने में ही बना लिया गया था, लेकिन उस दरमियान इंडिया के ऊपर लगे हुए कुछ सैंक्शनों की वजह से इंडिया उसके बाद इन एयरक्राफ्टों के प्रोजेक्ट को लेके आगे नहीं बढ़ पाया। दोस्तों, उस समय भारत के बनाया हुआ पहला indigenous fighter aircraft H F twenty four Marut में सबसे बड़ा खामियां था उस एयरक्राफ्ट में इस्तेमाल होने वाला इंजन, और इंडिया के ऊपर कुछ प्रतिबंध लगने की वजह से इंडिया इन इंजनों को और इंपोर्ट नहीं कर पाया। दोस्तों, यही एक बहुत प्रमुख कारण था इंडिया के एरोस्पेस इंजीनियरिंग का दुनिया के बाकी देशों से बिछड़ जाने का। और उसके बाद इंडिया द्वारा फिर से एक बार प्रयास किया गया कि अपने खुद के फाइटर एयरक्राफ्ट बनाया जाए, लेकिन इसमें भी करीब करीब तीन दशक का इंतजार करना पड़ा। लेकिन तीन दशक के इंतजार के बाद अब इंडिया खुद के ही दम पे अपना सुपरसोनिक फाइटर एयरक्राफ्ट Tejas को बना रहा है। दोस्तों, इंडिया द्वारा Tejas के मार्क वन और मार्क वन ए वर्जन को ऑलरेडी बना लिया गया है और मार्क वन को एयरफोर्स में शामिल करने के बाद अब जल्द ही मार्क वन ए को लेके भी समझौते के ऊपर हस्ताक्षर हो जाएगा। जबकि इंडिया का टोटल इंटेंशन है कि मार्क वन, मार्क वन ए और मार्क टू को मिला के एयरफोर्स में करीबन 324 ऐसे फाइटर एयरक्राफ्टों को इनिशियली शामिल किया जाए। इसके अलावा इसके बेस पे कुछ अन्य एयरक्राफ्टों को भी बनाया जा रहा है जिनमें फिफ्थ जनरेशन का A M C A, twin engine deck based fighter aircraft जैसे भी एयरक्राफ्ट शामिल है। दोस्तों, इन एयरक्राफ्टों के कुछ ऐसा खासियत है जिसके वजह से Pakistan इन एयरक्राफ्टों से बहुत ज्यादा डर रहा है। Pakistan द्वारा जहां पे अपना खुद का एयरक्राफ्ट बनाए जाने का दावा किया जाता है, वहीं पे अगर हकीकत को देखें तो Pakistan इन एयरक्राफ्टों को पेंट करने के अलावा कुछ नहीं करता। पर भारत अपने दम पे Tejas एयरक्राफ्ट को खाली डिजाइन और डेवलप नहीं बल्कि इसके मैक्सिमम से मैक्सिमम इक्विपमेंटों को मैन्युफैक्चर भी कर रहा है। दोस्तों, Tejas एयरक्राफ्ट के सबसे बड़ा खूबी इसके नाम के साथ ही जुड़ा हुआ है। इन एयरक्राफ्टों को Light Combat Aircraft कहा जाता है। इसका मतलब यह है कि ये आकार में काफी छोटा एयरक्राफ्ट है और इस वजह से एयरक्राफ्टों के रडार क्रॉस सेक्शन काफी कम होता है। रडार क्रॉस सेक्शन कम होने का मतलब यह है कि एयरक्राफ्टों को रडार के द्वारा पकड़ा जाना लगभग लगभग नामुमकिन है। इसके अलावा एयरक्राफ्टों में इस्तेमाल होने वाले कुछ composite मटेरियल और रडार एब्जॉर्बिंग मटेरियल की वजह से जो भी इसका रडार क्रॉस सेक्शन है उसमें भी काफी कमियां आ जाता है। दोस्तों, इन कारणों की वजह से जहां पे एयरक्राफ्टों को देखना लगभग लगभग नामुमकिन है, वहीं पे आकार में छोटा होने की वजह से एयर टू एयर और सरफेस टू एयर मिसाइलों के लिए भी ऐसे छोटे आकार के एयरक्राफ्टों को निशाना बनाना लगभग नामुमकिन है। दोस्तों, इसके अलावा एयरक्राफ्टों के आकार छोटे होने के बावजूद एयरक्राफ्टों के पास वो हर क्षमता है जो किसी बड़े आकार का या मीडियम आकार के एयरक्राफ्टों के पास होता है। Tejas एयरक्राफ्टों के द्वारा हवा से जमीन और हवा से हवा में मार करने वाला हथियारों के अलावा हवा से समुद्र में मार करने वाला हथियार को भी ऑपरेट किया जा सकता है। Even Tejas mark one A में तो beyond visual range air to air missile Derby को भी लगाया जाएगा, जो कि दुनिया के सबसे घातकतम बियॉन्ड विजुअल रेंज मिसाइल है। भारत के खुद के बनाया हुआ अस्त्र मार्क वन मिसाइलों को भी Tejas मार्क वन ए में लगाया जाएगा, जो एक सौ किलोमीटर रेंज वाला beyond visual range air to air missile है। दोस्तों, इन हथियारों को लगाने के अलावा Tejas एयरक्राफ्ट में अस्त्र मिसाइल का और एक वर्जन अस्त्र I R मतलब इंटरमीडिएट रेंज मिसाइल और अस्त्र मार्क टू को भी लगाया जाएगा। जबकि इसके अलावा कुछ देशों से खरीदा हुआ मिसाइल जैसे कि R seventy three, R seventy seven, Python five जैसे घातक मिसाइल भी इसमें इस्तेमाल हो रहा है। पर दोस्तों, Tejas एयरक्राफ्ट का सबसे घातक हथियार को अभी भी बनाना बाकी है। मतलब इसमें भी ब्रह्मोस मिसाइल के एक छोटा वर्जन को लगाया जाएगा ताकि छोटे आकार के इन एयरक्राफ्टों में कोई मुश्किलें ना आए। दोस्तों, ये ब्रह्मोस मिसाइल के एनजी मतलब नेक्स्ट जनरेशन वर्जन होगा, जिसे air launch anti ship land attack cruise missile भी कहा जा सकता है। मतलब ये जमीन में भी मार कर सकता है और दुश्मन के जहाजों को भी डुबा सकेगा। दोस्तों, ये तो था इन एयरक्राफ्टों का कुछ खूबियां जिनकी वजह से Pakistan इतना ज्यादा डरा हुआ है। लेकिन इसके अलावा इसका इंडिजीनियस होना ही Pakistan का चिंता का विषय सबसे ज्यादा है। इंडिजीनियस होने की वजह से इंडिया ज्यादा संख्या में इन एयरक्राफ्टों को अपने बेड़े में शामिल भी कर सकेगा और कम लागत में इंडिया इसे खाली ऑपरेट नहीं बल्कि मेंटेनेंस और दूसरे देशों को बेच भी पाएगा। और दोस्तों, अब तक Tejas एयरक्राफ्टों का रिकॉर्ड ये है कि इन एयरक्राफ्टों में अब तक कभी भी कोई क्रैश नहीं हुआ। दोस्तों, 2001 में फर्स्ट फ्लाइट करने के बाद अब तक करीबन ऐसा सैंतीस एयरक्राफ्टों को बनाया जा चुका है, जिनमें करीबन 16 एयरक्राफ्ट Indian Air Force में ऑपरेशनल है और बाकी के एयरक्राफ्टों को डीआरडीओ और Hindustan Aeronautics Limited द्वारा टेस्ट पर्पज में इस्तेमाल किया जाता है। और दोस्तों, अब तक इन एयरक्राफ्टों का रिकॉर्ड है कि कोई एयरक्राफ्ट क्रैश होना तो दूर का बात, कभी भी हवा में कोई मुश्किल भी पैदा नहीं किया। जबकि Pakistan हो चाहे China हो या फिर अमेरिका, हर एक देश की तरफ से बनाया हुआ एयरक्राफ्ट कभी ना कभी किसी ना किसी कारण से क्रैश जरूर हुआ है। दोस्तों, अब चलिए वीडियो के दूसरे भाग में जाते हैं और जानने का कोशिश करते हैं कि China के लड़ाई छेड़ने का धमकी और ताइवान के ऊपर कब्जा करने के धमकी के खिलाफ किस तरीके से अमेरिका द्वारा नया मंसूबा बनाया गया और किस तरीके से अमेरिका फाइनली China के खिलाफ Deployment शुरू कर दिया है। दोस्तों, हाल ही के दिनों में जब से ताइवान और अमेरिका के बीच में रिश्ता पहले के तुलना में मजबूत हो रहा है, तब से ही China द्वारा धमकी दिया जा रहा है कि China मिलिट्री का इस्तेमाल करके ताइवान को हथिया लेगा। और ताइवान के नेशनल डे के मौके में जिस तरीके से China द्वारा अपने डी एफ सेवेंटीन मिसाइलों का तैनाती का बात कहा गया, उससे ये भी लग रहा है कि China काफी ज्यादा तिलमिलाया हुआ है। इवन China का तिलमिलाहट उन बातों से भी पता चलता है कि जब भी अमेरिका का कोई भी मिलिट्री एयरक्राफ्ट या मिलिट्री जहाज ताइवान के नजदीक भी पहुंचता है तो चाइनीज मीडिया में उन बातों को लेकर ऐसा चर्चा शुरू किया जाता है जैसे कि वो ताइवान में नहीं बल्कि China के अंदर घुस आए। हाल ही के ऐसा ही एक घटना में जब अमेरिका के एक reconnaissance aircraft R C one thirty five W Taiwan के आसमान में देखा गया तो China की तरफ से इसे लेके उछल कूद शुरू किया गया था। दोस्तों, ताइवान एक इंडिपेंडेंट देश है और वो अमेरिका के साथ किस तरीके का रिश्ता रखेगा और अमेरिका ताइवान के मदद के लिए कौन सा हथियार भेजेगा, ये दोनों देशों का पर्सनल मैटर है और इसमें China का हस्तक्षेप करना इंटरनेशनली इलीगल है और इसे कतई ही सही नहीं माना जाना चाहिए। दोस्तों, अमेरिका की तरफ से भी साफ किया गया कि अमेरिका का ये रिकॉनेसन एयरक्राफ्ट उत्तरी ताइवान के हवाई क्षेत्र के अंदर से गुजरा था। दोस्तों, अमेरिका चाइना के हरकतों के बारे में पहले से ही जानता है और चाइना अगर किसी कारण से ताइवान को हथियार नहीं पा रहा है तो वो है अमेरिका। अमेरिका आए दिन ताइवान के प्रोटेक्शन के लिए अपने जहाजों को उसके नजदीक भेजता रहता है और एयरक्राफ्ट कैरियर के साथ साथ अन्य हथियारों का इस्तेमाल करके साउथ चाइना सी के नजदीक और पैसिफिक ओशन में एक्सरसाइज भी करता रहता है। अमेरिका के बहुत सारे जंगी बेड़े इन एरिया में तैनात भी है और अमेरिका के बहुत सारे बेस भी एरिया के काफी नजदीक है और चाइना अगर किसी तरीके का कोई भी हिमाकत करेगा तो अमेरिका जल्द से जल्द ताइवान का सपोर्ट करने आगे भी आ जाएगा। दोस्तों, फिजिकली अमेरिका अभी तो चाइना के खिलाफ ताइवान का समर्थन करने के लिए आगे नहीं आया है, लेकिन जिस तरीके का तैयारी अमेरिका कर चुका है उसे एक तरीके से चाइना के खिलाफ अमेरिका के Deployment भी कह सकते हैं। हाल ही में अमेरिका द्वारा ताइवान को कई सारा हथियार देने का बात कहा गया है, जिनमें लॉन्ग रेंज मिसाइल से लेके फाइटर एयरक्राफ्ट तक शामिल है। ताइवान और अमेरिका के बीच में 66 F-16 का एडवांस रेंज वर्जन को लेकर भी बातचीत हुआ है, जबकि अमेरिका ताइवान को F-35 जैसे एडवांस रेंज फाइटर एयरक्राफ्ट देने के लिए भी तैयार है। दोस्तों, इन एयरक्राफ्टों के डील के बाद चाइना का तिलमिलाहट लगभग आसमान तक पहुंच गया था। चाइनीज मीडिया द्वारा तो उस समय यह भी कहा गया कि अमेरिका का एक भी फाइटर एयरक्राफ्ट ताइवान के जमीन पे लैंड करने नहीं दिया जाएगा और उसे आसमान में ही मार गिराया जाएगा। दोस्तों, अब देखना यह है कि अमेरिका चाइना का इन धमकियों से पीछे तो नहीं हटेगा और अपने वादों के मुताबिक ताइवान को हथियार सप्लाई बरकरार रखेगा। और चाइना जो धमकी दिया है क्या उसमें थोड़ा भी जोर है और क्या चाइना के पास इतना क्षमता है कि अमेरिका के फाइटर एयरक्राफ्टों को ताइवान तक आने से पहले ही उसे मार गिरा पाए। और दोस्तों, अगर चाइना के तानाशाह शी जिनपिंग अपने सनक को पूरा करने के लिए ऐसा कोई हरकत करने का कोशिश भी करता है तो एक तरीके से खुली जंग का न्योता होगा और अमेरिका इसका बदला चाइना को मिटा के ही लेगा। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो उसे लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।